नवरात्रि से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल Shraddha MH One को सब्सक्राइब करें। जय माता दी। आज फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के, और मैं हूं मौलिका शर्मा। या देवी सर्वभूतेषु maa chandraghanta रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करना चाहेंगे अपने इस विशेष कार्यक्रम का, जो कि लगातार इस कार्यक्रम के जरिए, कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको बताते हैं नौ देवियों के नौ स्वरूपों के विषय में। कौन सा भोग लगाया जाए, कौन सा माँ का जो वस्त्र है प्रिय है, कौन सा रंग हम धारण करके अपने जीवन में सुख शांति समृद्धि ला सकते हैं। और ये तमाम जानकारियां लेकर आज फिर से हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। आज फिर से शुभारंभ करेंगे अपने इस विशेष कार्यक्रम का, आशीर्वाद लेंगे गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका। जय माता दी।
जय माता दी।
आ माँ के तीसरे स्वरूप के विषय में आपसे जानेंगे, क्या है माँ का स्वरूप चंद्रघंटा का।
जब हम माँ के तीसरे स्वरूप का वर्णन करते हैं तो सबसे पहले मन होता है प्रसन्न, क्योंकि मन इसलिए प्रसन्न होता है क्योंकि आज हम माँ का वो रूप देखने वाले हैं जिस रूप से माँ अपने भक्तों का कल्याण करती है। maa chandraghanta का रूप नाम ही अर्धचंद्रकार इनके मस्तिष्क पर है। आधा चांद जैसे शंकर जी के मस्तिष्क पर चंद्र विराज है, वैसे ही माँ का नाम है अर्धचंद्र, चंद्रघंटा। दोज का चांद जैसे दिखता है, इस तरीके से मान लीजिए आप अर्ध चांद, आधा चांद। शांभवी मुद्रा होती है ना भगवान शिव की, शंकर जी जिस मुद्रा में बैठते हैं उनकी आधी आंख जो दिखती रहती है, चांद दिखती है, चांद। माँ का ये स्वरूप है, क्योंकि मूल रूप तो एक ही है उनका, अपने भक्तों का कल्याण करना। इस स्वरूप में माँ ने अपने दसों भुजाओं में, यहाँ पे माँ की दस भुजाएं, शेर पर सवार, सिंह पर सवार, दस भुजा वाली माँ, सुनहरा रंग, स्वर्ण के समान है रंग इस बार। और इनका जो स्वरूप है वो है युद्ध मुद्रा में भी, जिस तरह से आप देख सकते हैं खड़क, त्रिशूल, भाला, तलवार, ये सब दसों हाथ इनके व्यस्त हैं। ये स्वरूप का देवी भागवत में बड़ा सुंदर वर्णन है कि जो दुष्ट होते हैं, अहंकारी होते हैं, आतताई होते हैं, अत्याचारी होते हैं, उनका माँ संहार करती है। असुरों का संहार करने के लिए माँ ने रूप रखा और अपने भक्तों का, संतजनों का, जो इनकी आराधना में हर समय लीन रहते हैं, जो देव उपासक होते हैं, ऋषियों को, वृद्धों को, मातृदेवो, पितृदेवो, अतिथि देवो, आचार्य देवो, जो उनको प्रणाम करते हैं, उनके लिए माँ ने इस रूप बड़ा शांतिदायक बनाया। दो पक्ष बना दिए माँ ने। हाथ दस हैं, दसों भुजाओं, पांच एक तरफ है, पांच एक तरफ है, चार नहीं है यहाँ। दुर्गा के चार होते हैं, जैसे कहते हैं ना दुर्गा दुर्गति नाशनम, यहाँ इन्होंने दस भुजा बनाई हैं, सुनहरा रंग है, सिंह पर सवार हैं।
जी।
इस स्वरूप का वर्णन ऋषि मुनियों ने तो बहुत गुणगान किया है। उन्होंने कहा ये स्वरूप चंद्रघंटा का देखने से व्यक्ति का मणिपूरक सत्ता है। ये साधक होते हैं वो मणिपूरक में साधना करते हैं। देखो दस दिशाएं कही गई हैं ना, दस दिक्पाल कहे गए हैं, दस दस दिक्पाल जो हैं वो अगर आपके घर में कोई वास्तु दोष हो, आप किसी बात से भयभीत रहते हैं, आप किसी बात से पीड़ित रहते हैं, तो ये वो स्वरूप है माँ का कि जो आपको बंधन से मुक्त करता है। आता ताइयों जैसे हमने बताया ना, जो जो दूसरे की संपत्ति हड़प लेते हैं, दूसरे का अनादर करते हैं, दूसरे की से ईर्ष्या रखते हैं, दूसरे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, ऐसे लोगों को दूसरे की हानि, संपत्ति, स्त्री, इनको आतताई बोलते हैं। उनको लिए स्वरूप है माँ का, उनको वो छोड़ती नहीं है, उनको कहती है तत्काल। अच्छा, उनको भी एक और बात कही गई है, माँ ने जिसको मारा ना, समझ लेना उसका जन्म नहीं हुआ दोबारा।
बिल्कुल।
ये वो रूप है। फिर जो वो बहुत सारे असुरों ने तो जो अत्याचार किए वो देवी भागवत में लिखा है कि वो इसीलिए किए कि मेरे को इनका रूप मिले, मगर माँ ने कहा कि अगर आप इस रूप को पाने के लिए, मेरे से पाने के लिए, तो मैं आपको कष्ट भी दूंगी।
जी।
तो कष्ट कोई भोगना नहीं चाहता,
हम्म।
कष्ट कोई भोगना नहीं चाहता। इनका स्वरूप देखकर मन भयभीत होता है उनको जो दुष्ट प्रवृत्ति के होते हैं।
माँ से जुड़ी कोई कथा भी है तो वो भी आप हमें ज़रूर बताएं गुरुजी।
इनकी बहुत कथाएं हैं, इनकी कथाओं में देखो कई कथाएं इनकी ऐसी हैं जिनको सुनने से हमें माँ से एक संबंध हमारा बहुत गहरा बनता है।
माँ कहती है कि बालक अबोध है, जितने संसार में प्राणी हैं वो सब मेरे द्वारा इनके अंदर जो शक्ति का संचार हो रहा है वो माँ का है। देवी भागवत में अन्य कथाएं हैं, अन्य कथाओं में उनमें यूँ तो देवी भागवत में हज़ारों कथाओं का जिक्र है।
जी, जी।
जिस समय देवी भागवत में शताक्षी की है, शाकुंभरी की है, उनकी कथाएं हैं। देवी भागवत में ये भी कथाएं हैं कि माँ ने ये रूप क्यों क्यों रखे। ये कई बार अंधकार हो गया तब माँ ने साग सब्जियां लेकर उत्पन्न हुई। एक बार माँ ने आंखों से आंसू की नदियाँ बहा दी।
हम्म, जी।
तो जब प्रलय काल हो जाती है, जब बहुत वर्षों तक अंधकार छाया होता है, सृष्टि में अंधकार अंधकार होता है, तो माँ ने सिर्फ नेत्रों से जो है देखकर रोती हैं माँ, तो वहाँ पानी पानी हो जाता है। जहाँ सूख गया होता है, अग्नि अग्नि हो गई होती है।
हम्म, जी।
तो वहाँ उन कथाओं में जिक्र है, शताक्षी का है, शाकुंभरी का है, जहाँ कुछ खाने पीने को नहीं होता, त्राही माम त्राही माम होता, प्रलय काल के बाद ऐसे दृष्टि ऐसा देखने को मिलता है।
हम्म, हम्म। जी।
उस समय माँ जो है साग सब्जियाँ लेकर उत्पन्न होती हैं, वो तमाम जो है बो दी गई होती हैं, तो फिर उसके बाद फिर सृष्टि की संरचना होती है।
जी, जी।
ये माँ की कथाओं में देवी भागवत में अगर कोई व्यक्ति सुबह शाम चिंतन करता हुआ हो, वो ये स्मरण करे कि उन कथाओं को सुनते सुनते वो प्रेरित होकर उनके लोक का वासी हो जाए। लोक का वर्णन भी सुन बता देते हैं हम आपको कि चंद्रघंटा का स्वरूप से आप वहाँ तक पहुँच सकते हैं।
हम्म।
जैसे हम यहाँ पर वन पुष्प लताएं देखते हैं, अपने जो साग सब्जियाँ देखते हैं, उगते हुए देखते हैं, उस लोक के चिंतन करते करते जब हम उस लोक में पहुँचते हैं तो वहाँ पर आपको कोई रोग नहीं होता, कोई पीड़ित नहीं होता, कोई द्वेष नहीं होता, किसी से ईर्ष्या नहीं होती, किसी के लिए द्वंद्व नहीं होता। यहाँ पर किसी का अनादर नहीं करते। वहाँ लोग एक आयु के जीते हैं। वहाँ जैसे इलायची, लौंग इनके वृक्ष पाए जाते हैं, वहाँ वो कंदमूल फल बारह महीने उगे रहते हैं। वो माँ का लोक है। वहाँ पे आपको माँ का उपासक माँ की आराधना इसलिए करते हैं, चंद्रघंटा की उपासना इसलिए करते हैं कि हम उनके लोक के वासी होते हैं। मणिपूरक में इसलिए करती हैं कि जो व्यक्ति कुछ खाता है तो पूछा जाता है कि वो रोगी क्यों हुआ या रोग क्यों हुआ, उसका पहला रोग का कारण ही पेट होता है। भाई हम नीचे मूलाधार से चले ना, तो आज हम मणिपूरक में तीसरे में आ गए। तो पेट के माध्यम में होने वाले रोग, यानी कि अगर आदमी ने कुछ ना कुछ दुष्कर्म किए हों या कुछ किसी को सताया हो, किसी से ईर्ष्या रखी हो तो और उसने कुछ गलत खाया हो, तामसिक प्रवृत्तियाँ उसके शरीर में प्रवेश गई, तामसिक गुण उसके प्रविष्ट हुए हों, तो वो व्यक्ति को कष्ट होता है। और वो किस प्रकार से इस समय अगर उपासना करता है, आराधना करता है, चिंतन करता है, तो वो उससे बच पाता है।
जी।
इसलिए नवरात्रों को शुद्धि कहा गया है। इस समय वातावरण मिक्सिंग होता है। तो ये देवी की बहुत सारी कथाओं में इनमें जिक्र है कि हमने कैसे रहना है। इस समय सात्विक प्रवृत्ति इसलिए रहनी चाहिए कि बहुत सर्द से बहुत गर्म ऋतु आने को होती है और गर्म ऋतु में अनाज सड़ने लगता है, पकने लगता है, तो उसलिए हमने उपवास करा गया। इसलिए इनकी आराधना चंद्रघंटा की करने से हमारा शरीर कायाकल्प रहता है।
जी, माँ को भोग क्या लगाया जाए ये भी ज़रूर जानेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटे से अंतराल का। इस खूबसूरत चर्चा के साथ हम पुनः हाजिर होते हैं।
Mom, noodles?
No junk food.
छी, करेला फिर से?
चश्मा नहीं लगेगा। और जानती हो, हरी सब्जियां खाने से स्किन अच्छी रहेगी और ब्रोकली से इम्यूनिटी। रोज रोज वेजिटेबल्स खाओगी तो हेल्दी रहोगी।
और मेरे बालों के लिए?
हेल्दी बाल बनेंगे हर रोज प्योर रूट्स शैम्पू लगाने से।
रोज?
हम्म।
अपने बालों को रोज दीजिए वीट और सोयाबीन के पोषण से भरा प्योर रूट्स प्रोटीन शैम्पू, जिससे बाल बने मजबूत, सुंदर और घने।
जय माता दी। इस छोटे से अल्प विराम के बाद एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है 9 दिन नवरात्र के। और हमारे साथ हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करना चाहेंगे गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका, जय माता दी।
जय जय माता।
माँ के तीसरे स्वरूप के विषय में आप हमें बता रहे हैं, माँ को भोग क्या लगाया जाए ये भी आप हमें बताएं।
देखिए, माँ चंद्रघंटा को उनके नाम के हिसाब से भोग लगाना चाहिए। जब हम चंद्रघंटा की बात करते हैं ना, तो दूध को जब वो बनाते हैं उसके बाद मक्खन निकालते हैं ना, मथते हैं जिसको हम, उसकी मलाई को जो मथते हैं वो पूरी कभी-कभी बलोई से मथते हैं ना ऐसे, तो जब मथते मथते आधी मथते हैं उसको,
हम्म, हम्म। जी।
आप देखें ना, मूल समझें, अगर आप जो लोग जानते हैं, जो लोग समझते हैं, वैसे ऐसे करके मथते हैं उसको, वो आधी आधी चंद्रमा के आकार की मथी जाती है।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
उससे निर्मित जो मक्खन निकलता है, भाई जब मलाई हम मथते रहते हैं ऐसे करके, तो उसके अंदर से निकलता है सफ़ेद रंग का एक मक्खन। गाय का पदार्थ होना चाहिए। ये हमने पहले बताया कई बार कि गाय के बिना यहाँ पर शुद्धिकरण अगर कहीं मिलेगा तो गाय का।
हम्म, जी।
उसको मत्ते मत्ते जो निकलता है मक्खन, वो मक्खन का भोग माँ को है बड़ा प्रिय। यूं तो मक्खन हमारे कान्हा को बहुत प्रिय है
जी,
और आज के दिन का मक्खन बड़ा प्रिय है। आपके घर में ठाकुर हैं, माँ को भोग दें, गणपति को दें, माँ को दें, पंचदेव को दें और साथ में दें कान्हा को। तो आपके जीवन से जो तमो गुणों का घर के अंदर प्रविष्ट करे हुए हैं वो निकल जाएंगे। आसुरी शक्तियों का जो आह्वान हो चुका है, बच्चे का मन नहीं लगता, बच्चे दुखी करते हैं, सबसे बड़ी मूल बात है इसमें। अच्छा, बच्चों को नज़र लगती है। आज के दिन रात्रि में महा उपाय में बताते हैं हम आपको भी।
हम्म।
परिवार को, नौकरी को, कारोबार को, फैक्ट्री है, दुकान है, मकान है, नज़र लग जाती है। तो आज के दिन का भोग जो है वो अपने घर के जितने या मंदिर में, दुकान में जितने मंदिर हैं आपके, वहाँ पे लगाओ भोग महामाई को। भोग लगाते ही माँ होती है प्रसन्न, क्योंकि इसमें दो बातें कही गई, हमने दो बातें कराई चंद्रघंटा में। दुष्टों का तो संहार करती है और अपने भक्तों का कल्याण करती है। तो भक्त अगर कुछ भोग देंगे तो होगा उनका कल्याण, और दुष्ट जो है जितनी प्रवृत्तियां होंगी, जितने विकार हुए होंगे, उनको कर देगी दूर।
जी। कल्याण।
नकारात्मक ऊर्जा को बाहर निकालने का सबसे सरल उपासना है अगर कोई कही गई है वो तो चंद्रघंटा।
जी।
अंधकार को दूर करने के लिए मात्र एक प्रकाश के किरण की आवश्यकता है, ना कि अंधकार को कमरे से उठाकर बाहर रखना है। प्रकाश की किरण को अंदर ले आओ, महामाई को माखन का भोग लगाओ, अंधकार स्वतः दूर भाग जाएगा। ये है माँ की भोग की महिमा।
महिमा जी, बहुत सुंदर।
और हमने बता दिया वो माखन, माखन है आज के दिन।
माखन। जी जी। प्रिय रंग कौन सा है गुरुजी, आप ये भी हमें बताएं।
आज तो हमने भी अपने आप को माँ के उसी रंग में रंग लिया।
जी।
आज के दिन महामाई को लाल रंग बहुत प्रिय है। लाल रंग का आसन, भाई आज का दिन, क्योंकि आपको देखो अब यहाँ मूल समझने का प्रयास करो कि महामाई जो है सबसे पहले क्या चाहती है कि भक्त जो है मेरे प्रति उसकी श्रद्धा कितनी है।
हम्म, जी।
अगर आप एक माला चढ़ाओ और लाओ मुझे दो लाख करोड़ रुपए दो तो तो बात बनने वाली नहीं है। आपके अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए, श्रद्धा होनी चाहिए। बच्चा एग्जाम में तैयारी करता है, पढ़ता है, तभी तो पास होता है।
जी।
तो ठीक इसी प्रकार आप जितने भक्त हों अपने आराध्य को भजते भजते उसके चिंतन में इतने डूब जाओ कि उसमें से स्वयं मक्खन निकलने लगे, जो माँ को है बड़ा प्रिय।
वो मथना होगा, मंथन होगा। और लाल आसन पे आज बैठो, कमल गट्टे की माला हो, तुलसी की माला हो, मंथन चलना चाहिए। कौन सा? जो मंत्र आपको सरलता से आता हो, चाहे आपको सर्वमंगल मांगले मंत्र आता हो, शिवे सर्वार्थ साधिके, ये मंत्र ही जानते हो आप, या जो मंत्र आप सरलता से पढ़ सकते हो, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच, मंत्र मंथन, चामुंडाय विच, ओम चामुंडाय विच, ओम चामुंडा। इसका एक मूल समय का अभाव होता है, नहीं तो हम इसका पूर्ण विस्तार बताते हैं। ओम बोलते हैं तब क्या होता है, विच बोलते हैं तब क्या होता है, चामुंडा बोलते हैं तब क्या होता है। आँख खोल देती है माँ, और ये आँख खोलने के लिए है माँ का, ये दृष्टि उन्हीं पे है। एक बार अगर उसने दृष्टि डाल दी और मेरा भक्त वो छांटेगी कैसे? आत्मा तो उसकी यहाँ है, लाल आसन है, इसका मतलब वो मुझे भज रहा है। स्कूल में बच्चों की यूनिफॉर्म है ना, ये फलाने स्कूल के बच्चे हैं, ये फलाने स्कूल के बच्चे हैं, ये इस कंपनी के एम्प्लॉई हैं।
जी। एम्प्लॉयज हैं जी।
हमारी पोशाक ब्राह्मण की पोशाक ब्राह्मण की पोशाक में दिखेंगे, जब हम कहीं और चले जाएंगे उसकी पोशाक में दिखेंगे। तो यहाँ माँ का लाल रंग, लाल आसन और संध्या काल का समय, प्रातः काल से संध्या काल का समय, अर्धरात्रि का समय, माँ का उपासक अगर उपासना करता है तो उसकी तत्काल सिद्धि, उसे सिद्धि प्राप्त करने के लिए सबसे उपयुक्त दिन माना गया है। क्योंकि आज के दिन आप कपालभाति करते हैं, प्राणायाम करते हैं, तो योगी लोग तो इसका बड़ा फायदा उठाते हैं। देखो, रोग नाशन नाश करने के लिए सबसे अच्छा दिन है, और सबसे पहले रोग उत्पन्न होता है पेट से। बड़ा सुंदर आपको बता देते हैं बात कि हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर पहले दिन पूछता है क्या खाया था,
जी। जी बिल्कुल। हम्म। जी बिल्कुल, पहला प्रश्न ही यही होता है।
दूसरा प्रश्न नहीं करेगा वो, इन्होंने क्या खाया था रात को, पेट।
हम्म।
आपकी जठराग्नि प्रॉपर चलती रहे तो मणिपूरक का ध्यान करें, maa chandraghanta की करें उपासना। भाई हमारे वात पित्त कफ जो है ना, उसको करती है बैलेंस। लाल आसन पे आज के दिन बैठ जाओ, माँ के मंत्रों का करो उच्चारण, आपका वात पित्त कफ नियंत्रित होगा। और जब ये नियंत्रित हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा, तो आपकी काया होगी निरोगी। क्योंकि नवरात्रि इसी बात को बार बार संकेत करते हैं, और maa chandraghanta तो विशेष रूप से इस बात को संकेत देती है, बच्चे नीचे मूलाधार से सहस्त्र तक पहुंच जा, तेरा शरीर संपूर्ण होगा। और हम तो कहते हैं जी प्रथम सुख निरोगी का। आज कोई व्यक्ति संपत्ति के लिए हम कहते हैं भारत का उसे उच्च पद दे दिया जाए, उसको कहा जाए तुझे रोग भी देंगे, वो कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ काया निरोगी दे दो, तो वो आज का दिन है, लाल आसन और माँ का ध्यान, लाल रंग आज को माँ बड़ी प्रिय है।
बिल्कुल दे दो। जी। जी, आज ही के दिन से जुड़ा कोई महा उपाय भी है तो वो भी आप अभी जरूर बताएं गुरुजी।
ये बड़ा सुंदर प्रश्न है, हम इंतजार कर रहे थे कब आप पूछेंगे हमसे।
जी जी।
अब आप बड़ा सुंदर उपाय देखिए।
लाल पुष्पों की माला, गुलाब के पुष्प ले लीजिए आज के दिन। कुछ नहीं कर सकते, गुलाब के पुष्प ले लीजिए, लाल चादर बिछाइए, लाल आसन कुछ भी बिछा लीजिए, कुशा का मिल जाए तो और उसके ऊपर लाल कोई कंबल आदि बिछा दीजिए। रुद्राक्ष की माला, गंगा जल तांबे की गर्मी में भर के अपने सामने रख लीजिए। माँ की जोत जलती है उसे निहारते रहिए। साथ में आपने जो मंत्र आपको आता हो, या देवी सर्वभूतेषु निरोग रूपेण संस्था, दया रूपेण संस्था, लक्ष्मी रूपेण संस्था, कार्य रूपेण संस्था, आप जिस मंत्र की उपासना करना चाहते हैं, जिस मंत्र को जपना चाहते हैं, रात्रि के समय जपें। साथ में आज के दिन पांच कन्याओं को, कम से कम पांच कन्याओं को माखन और मिश्री, माखन आज जरूर दें, लाल फल जो ऋतु के फल हों वो पांच कन्याओं को कम से कम दें, नौ को दें अति उत्तम, अधिक कन्याओं को दे सकते हैं। कुछ नहीं है, मंदिर जाइए, पांच कन्याओं को पांच फल दे दीजिए, सेब आते हैं सेब दे दीजिए, बहुत फल आते हैं, ऋतु फलम जो भी आपको लाल लगे वो ले जाकर भेंट कर दिए। साथ में माखन जरूर दीजिए, माखन के छोटी छोटी बिलियाओं में रखकर माखन खिलाइए आज के दिन। देखो आपके तमोगुणों का नाश होगा और सतगुण आपके अंदर प्रविष्ट करेंगे, और जब सतगुण प्रवेश करेंगे तो आपकी काया होगी निरोगी और maa chandraghanta की उपासना का मिलेगा आपको लाभ।
आज भी बहुत ही खूबसूरत जानकारी इस कार्यक्रम के जरिए आपने हमें, साथ ही साथ हमारे तमाम दर्शकों को भी दिया। आज की तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी।
जय माता दी।
आज के हमारे इस खास कार्यक्रम में आप हमें दें इजाज़त, लेकिन कल हम फिर हाजिर होंगे माँ के चतुर्थ स्वरूप के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।